आ जाओ, आ जाते हैं उस पर्टिकुलर आर्टिकल के ऊपर जो आज से करीब नौ साल पहले मैंने लिखा था स्पीकिंग ट्री के लिए। अभी कुछ ऐसे भी होंगे जो लोग देख रहे होंगे या कुछ मासूम बालक बालिका, उनको पता है स्पीकिंग ट्री क्या है। तो speaking tree Times of India group जो ग्रुप है हमारा टी ओ आई, उसी के अंदर आता है और इसमें स्पीकिंग ट्री एडिटोरियल पेज पे आपको मिलता है और इस पे philosophy based, wisdom based articles लिखे जाते हैं जो कि हमारे सारे एग्जाम्स के अंदर, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दो, वो गवर्नमेंट सेक्टर का हो, नॉन गवर्नमेंट सेक्टर का हो, उन सभी एग्जाम्स के अंदर फिलॉसफी बेस्ड पैसेजेस पूछे जा रहे हैं। हाँ जी, तो मैं इसका रेफरेंस भी आपको दे रहा था इसीलिए कि आप ये देख लीजिए, यहाँ पे डेट भी है, ये speaking tree dot in website का नाम, और यहाँ पे ब्लॉग बाई Satyendra Tiwari 14 अक्टूबर 2014 दस बज के सोलह मिनट पे ये पब्लिश हुआ था। तो आज हम इसी पर्टिकुलर ब्लॉग को पढ़ने जा रहे हैं। पहले इसका मतलब समझ लीजिए टाइटल का, attention deficiency syndrome pandemic of twenty first century. Pandemic word से आप कोविड के समय में बहुत परिचित हुए, but pandemic, epidemic, endemic, demo root word से हमेशा कराए जाने वाले वर्ड। तो अटेंशन डेफिशिएंसी का क्या मतलब कि हम कहीं पे भी अटेंशन दे नहीं पाते, अटेंशन डेफिशिएंट हो गए हैं। पढ़ने बैठते हो मन इधर उधर भागता है, आपका भी भागता होगा, पांच मिनट कहीं टिक नहीं पा रहे, पांच मिनट भी लंबा समय है। और ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की पैंडेमिक है, लेकिन ये ऐसा नहीं कि लोग इसकी वजह से मर रहे हैं तो हम इसके बारे में बात ही नहीं करते। तो इसके बारे में नौ साल पहले मैंने ये बात की थी, आइए देखते हैं क्या लिखा है इसमें। This is not the age of information and communication, it's an era of attention deficiency. We are just busy in fixing the outside world with the help of technological evolutions and gadgets, but the most sophisticated gadget, the human being, has been completely vandalized in this process. All the gadgets and technological evolutions are the byproduct of the gadget, but now the gadget has become the victim of its own creation, like Frankenstein's monster. ये मेरा पहला पैराग्राफ है। अब मान लो मैं इसी पे आरसी का क्वेश्चन बना दूं और मैं आपको पूछूं कि आ, मैं द गैजेट का इस्तेमाल करके किसकी तरफ इशारा कर रहा हूं, बताएंगे आप? बताइए, आपकी भी आरसी देखी जाए। ये द गैजेट का इस्तेमाल करके by using this particular expression I am referring to what, मैं किसकी तरफ इशारा कर रहा हूं? आरसी का क्वेश्चन। अभी कॉम्प्रिहेंशन बैच शुरू हुआ है, कल क्रिटिकल रीडिंग खत्म हुई थी। हिमांशु शर्मा सर कौन से न्यूज़पेपर का? भाई बताया तो अभी टाइम्स ऑफ इंडिया का ही के ही अंदर आता है स्पीकिंग ट्री, उसके लिए ये वेबसाइट भी है स्पीकिंग ट्री डॉट इन, वहीं से आप ये फिलॉसफी बेस्ड पैसेजेस आपको पेपर्स में मिलते हैं, कोई भी एग्जाम आप लिखते हो, और उसके लिए ये नौ साल पहले मैंने ब्लॉग लिखा था।
ठीक है, वेरी गुड। तो ये हमारे लिए इस्तेमाल हो रहा है, ह्यूमंस के लिए इस्तेमाल हो रहा है सब। श्रवण, सपना, अनुराग, अंकुश, अंकिता, समझ में आ गया सभी को। तो वही कह रहा है कि ठीक है, हम इसको कहते हैं ना इंफॉर्मेशन ईरा में हम रह रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ वही नहीं है, ये ईरा अटेंशन डेफिशिएंसी का भी है। हम जब बाहर की दुनिया को फिक्स करने में लगातार बिजी हैं इतने सारे गैजेट्स और टेक्नोलॉजिकल एवोल्यूशन में, तो इस पूरी प्रक्रिया में जो सबसे सोफिस्टिकेटेड गैजेट है वो ह्यूमन बीइंग, उसकी हालत खराब है। अभी जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे इतनी डिबेट चल रही है ना, तो लेकिन वही बात कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ह्यूमन बीइंग फर्क तो रहेगा ना, क्योंकि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाने वाले भी तो हम ही हैं। हम मोस्ट सोफिस्टिकेटेड गैजेट हैं, हमसे सोफिस्टिकेटेड कुछ नहीं है, मतलब एक इंसान के तौर पे। जैसे अभी हमने बात की कि जस्ट हमारी पूरी की पूरी रचना देख लीजिए, संरचना देख लीजिए, दो सेल्स मिल रही हैं, फिर बॉडी बन रही है, बाहर आ रहे हैं, फिर हम बढ़ते जा रहे हैं। कोई भी चीज़ ऐसे बढ़ती है क्या? बनने के बाद वो उसमें क्षरण होता है। तो बहुत सारे शब्द भी इसमें इस्तेमाल हुए, पहले ही नहीं मैं बात करूंगा, जैसे जैसे साथ चल रहा है वैसे बात करते चलूंगा। तो all the gadgets technological evolution are the by product of the gadget, ये हम ही से निकली हुई हैं सारी की सारी चीजें, जितने भी इन्वेंशन हैं, आविष्कार हैं, वो सब हम ही से निकले हुए हैं। But now the gadget has become the victim of its own creation, लेकिन हम अब अपने ही क्रिएशन के शिकार हो गए। जैसे कि फ्रैंकेनस्टाइन्स मॉन्स्टर, अब ये टर्म आपने सुना पढ़ा है कि नहीं पढ़ा सुना है पहले? ये कई बार इस्तेमाल होता है फ्रैंकेनस्टाइन्स मॉन्स्टर। अब इसको जाकर के थोड़ा सा गूगल करिएगा क्या है ये, मैं इसका मतलब आपको बता देता हूं। जैसे कोई चीज आपने ही क्रिएट करी हो अपने फायदे के लिए, लेकिन वो चीज over the period of time आपके लिए ही क्या बन जाए, फ्रैंकेनस्टाइन्स मॉन्स्टर, आपके ही खिलाफ काम करने लग जाए। जैसे वो एडी करंट भी हम फिजिक्स में पढ़ते हैं, या इसके लिए आप एग्जाम्पल ले सकते हैं जब अमेरिका पे हमला हुआ नाइन इलेवन, तो वहाँ पे भी अखबारों में ये बड़ा इस्तेमाल हुआ, राइट, कि यूएसएसआर से काउंटर करने के लिए एक तरह से पूरी फौज तैयार की थी अमेरिका ने, लेकिन वही चीज़ उनके ऊपर भारी पड़ गई और उनके ऊपर उन्होंने हमला कर दिया, बिकॉज सारी ट्रेनिंग दी, सारे हथियार मुहैया कराए, तो बनाया था अपने फ़ायदे के लिए और दूसरे के नुकसान के लिए, लेकिन वो चीज़ उन्हीं पे भारी पड़ गई। तो ऐसे हम इंसान हैं, अगर हम अपनी चीज़ ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए कुछ बना रहे हैं, इन्वेंट कर रहे हैं, वो चीज़ हमारे ऊपर भारी पड़ जा रही है। आगे बढ़ते हैं। All these technological evolutions have provided us things to make our living comfortable, which is all fine, but our essential life experience is worsening only, and which is also being substantiated by myriad of alarming social trends like increasing rates of suicide, violence of all kinds, depression, and so on all across the globe. तो अब यहां देखो, लिविंग और लाइफ दोनों शब्दों में मैंने फर्क करने की कोशिश करी है कि आपको ये बात समझ आए कि ये सारी की सारी जो टेक्नोलॉजिकल एवोल्यूशंस हैं उन्होंने हमें चीजें प्रोवाइड करी, हमारा जीवन कंफर्टेबल हुआ, बहुत अच्छी बात है ये, लेकिन जो इसेंशियल लाइफ एक्सपीरियंस है वो बस खराब हो रही है।
वो खराब हो रही है, वर्सेनिंग ओनली, लगातार, which is also being substantiated by myriad. Myriad का मतलब होता है प्लेथरा ऑफ, a lot of, बहुत सारे जो हमारे अलार्मिंग सोशल ट्रेंड्स हैं कि जैसे इंक्रीजिंग रेट्स ऑफ सुसाइड आप देखें, हमारे देश में पंद्रह साल से कम उम्र के बच्चे सुसाइड कर रहे हैं, कुछ पाँच सात साल पुराना डेटा है, पंद्रह हजार से ज्यादा less than fifteen years of age ने सुसाइड कर, कमिट किया था। तो दीज आर अलार्मिंग ट्रेंड्स, यानी तुम अपनी परवरिश में बच्चे की पैदाइश के बाद शायद पेरेंटिंग में कुछ बड़े फ्लॉज चल रहे हैं जिसकी वजह से ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं। ये अलार्मिंग सिचुएशन है। उसी समय जब लिखा था, आई थिंक उसी टाइम पे शायद उनका भी केस आया था ना, दीपिका पादुकोण वाला। तो फिर एक आम इंसान को लगता है कि जो गरीब है, परेशानी में है, दर्द में है, उसको डिप्रेशन है, समझ आता है, ये अमीर लोगों को क्यों आता है? तो वहां पे दिख रहा है violence of all kinds, depression and so on all across the globe. It's it's a global phenomenon. And even आप देखोगे तो डेवलप्ड कंट्रीज में जो सो कॉल्ड विकसित देश हैं वहां ये समस्या और ज्यादा है। तो क्यों है? मैं जैसे आपको क्लास में ही पढ़ाता हूं तो सबसे पहले प्रॉब्लम का एहसास कराता हूं, बीमारी का एहसास कराता हूं, उसके बाद इलाज देता हूं। वो मेरे लिखने में भी आपको नजर आएगा। उसी तरह से बात चलती, क्योंकि जब तक एहसास ही नहीं हो रहा है ना बीमार हूं मैं, तो मैं इलाज की तरफ जाऊंगा क्यों? अब हम वोकैब की बात कर रहे हैं, जब तक समझ ही नहीं आ रहा कि मैं वोकैब करता कैसे हूं और पेपर पूछ क्या रहा है, तब तक आप करेक्ट कैसे करोगे? तो फिर तो आपको लगेगा जैसे चल रहा था वैसे ही चलने दो, जबकि उसका कोई फायदा भी नहीं हुआ। कितने शब्द सीखे हैं पिछले सालों में, आप खुद से पूछ लीजिए, लगेगा कि नहीं यार कुछ खास तो नहीं सीखा। तो सवाल जरूर पूछो। So now let's figure out what went wrong. We all have our unique place in this cosmos by default because the DNA structure of every single human being on this face of earth is unique. तो चलो अब समझ समझने की कोशिश करते हैं कि क्या गलत हुआ है। हम सब अब यूनिक हैं, कल भी इसके बारे में हमने बात की थी, तो सभी का यूनिक प्लेस है, तो अपने को भीड़ का भेड़ मत बनाओ। So it's pretty evident that everybody has been rewarded with a separate unique path of his own to lead his life journey, but because of sheer stupidity, sheer का मतलब होता है अटर, निरा बेवकूफी की वजह से we lose the sight, हम अपना साइट लूज करते हैं and fall in the same line of meaningless race as sheeple. ये वर्ड इस्तेमाल मैं क्लास में भी कई बार कर देता हूँ, शीप प्लस पीपल, सब भीड़ का भेड़, सब एक तरह की जिंदगी, एक तरह की पढ़ाई, एक तरह की शादी, एक तरह का हनीमून, एक तरह की, देख रहे हो ना, वही असेंबली लाइन। जो अलगाव नेचर ने दिया कि सब अलग अलग हो, उसको हम खत्म कर देते हैं और हम भीड़ का भेड़ बन जाते हैं। In order to find our own space, we have to learn to stay centered. That subtle connection with the center is the source of all encompassing energy. It is like a center of a cyclone which is very quiet and is this quiet center from which cyclone attains its horrendous power. देखो यहाँ जो एनालॉजी मैंने दी है वो किसकी है?
वो साइक्लोन की है। आप साइक्लोन हमारे यहाँ तो कम आता है, अमेरिका में बहुत ज़्यादा ये सब देखने को मिलता है, आपको डिस्कवरी पे देखने को मिल जाता है। तो क्या देखते हो कि वो राउंड में पूरा चल रहा होता है सर्कल में, और बड़े बड़े घर और बड़ी बड़ी गाड़ियां वो उड़ा देता है, लेकिन उसका सेंटर शांत होता है, हवा उसके पेरीफेरी पे होती है। तो ऐसे ही हम इंसानों के लिए भी है। I think और भी एग्जाम्पल है, शायद फैन का भी एग्जाम्पल दिया हो, पता नहीं, नहीं नहीं दिया यहाँ पर। वैसे मैं उसका भी दे देता हूँ कि पंखे को भी देखो, जो ऊपर सीलिंग फैन होता है ना, सेंटर शांत होता है, हवा चारों तरफ मार रहा होता है वो। तो पॉइंट क्या है कि अगर एक इंसान के तौर पे भी आपको बहुत इफेक्टिव होना है, बहुत इंपैक्टफुल होना है कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आप बहुत इंपैक्टफुल हो, तो आपका सेंटर शांत होना चाहिए, धोनी की तरह काम एंड कंपोज्ड। हम इसीलिए बोलते हैं कि जब बहुत प्रेशर वाली सिचुएशन है वो इंसान तब भी बिल्कुल सेंटर्ड है। जब आम आदमी जो है वो उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा, तो कठिन से कठिन परिस्थितियों में कैसे अपने आप को काम एंड कंपोज्ड रखो, और उसी शांत सेंटर से आपको ये ताकत मिलती है, हॉरेंडस पावर, कि बड़ी बड़ी घर और बड़ी बड़ी गाड़ियां। तो नेचुरल फिनोमेनन से हम बहुत कुछ सीखते हैं। फिजिक्स और है क्या, फिजिकल फिनोमेनन का ही तो अध्ययन है, वहीं से तो हमने सारी थियरीज और सब चीजें निकाली हैं। तो मैं उसी की बात यहां पे कर रहा हूं कि in order to find our own space we have to learn to stay centred, जिसकी बात पिछले सेशंस में भी हुई लगातार। That subtle connection, subtle, it's not shuttle, subtle, uh, जो बहुत ऑब्वियस नहीं होता, with the center is the source of all encompassing energy. It is just like a center of a cyclone, जो कि बड़ा शांत है, लेकिन इसका क्वाइट सेंटर ही है जिससे वो साइक्लोन इतना ज्यादा पावर जो है गेन करता है। It seems pertinent to mention a few lines written by a Latin American poet. It goes like, still still the forest knows where you are, you must let it find you. तो ये लाइन है कि भाई तुम थोड़ा शांत हो जाओ, ये बेचैन परेशान हैरान, ये कर लूं वो कर लूं, कहां भाग रहे हो, रुको थोड़ा, चैन से रहो। The forest knows where you are. Forest के जरिए इस कॉस्मोस को बोल लो, जिसको बोल लो आप। <clears throat> मान लो तुम जंगल में फंस गए कहीं, तो तुम बेचैन हो, कहाँ जाएं, रास्ता नहीं दिख रहा, ये है वो है, कह रहा शांत हो जाओ, स्टिल स्टिल, चैन से रहो थोड़ी देर। जंगल को पता है तुम कहाँ हो, you must let it find you. जंगल को अलाउ करो कि वो तुमको पाले, तुम कहाँ हो। तो मतलब वही बात कि जब हम कल भी मृग मरीचिका की बात कर रहे थे, मिराज की बात कर रहे थे कि भाई कई बार वो चीज होती है आपके पास, लेकिन आप ही को नहीं पता है वो, और आप उसको बाहर ढूंढ रहे हैं। जस्ट थोड़ा शांत हो जाइए, अलाउ करिए चीजों को। आपके करने से होना होता तो बहुत कुछ हो गया होता, पता लग रहा है कि नहीं हो रहा, थोड़ा चैन से रहो ना। The sages and yogis of ancient India did exactly that. They did not roam around the world in the quest of truth. They looked for it in the stillness of their own beings and figured it out. In the 21st century, very few of us live in forest. However, we have to deal with the jungle of information overload. If we have lost ourselves in the wilderness of information, the only way out is to find out our center, the calm depths of our reflective mind.
एग्जाम्पल भी वही है कि सेजेस और योगीज, जो योगीज थे एंशिएंट इंडिया के, उन्होंने भी यही किया। दुनिया नहीं घूम रहे थे, वो जहां थे वहां शांत हो गए, बैठ करके चुपचाप साधना कर रहे हैं, कनेक्ट करने की कोशिश। They did not roam around the world, they looked for it in the stillness of their own beings. उनका जो एग्जिस्टेंस है उसकी स्टिलनेस में ही वो चीजें ढूंढ रहे थे, उसको फिगर आउट किया। अब वही बात कि हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जंगल में थोड़े ही रह रहे हैं, लेकिन हमारे पास जंगल ऑफ इंफॉर्मेशन ओवरलोड है, इतना ज्यादा इंफॉर्मेशन है। तब तो देखो इंटरनेट का पेनिट्रेशन भी उतना नहीं था जितना आज है, जब ये ब्लॉग मैंने लिखा था, लेकिन तब भी वो दिखने लग गया था। आज तो इतना ज्यादा है इंफॉर्मेशन ओवरलोड, और इंफॉर्मेशन और नॉलेज में बड़ा फर्क होता है, उसके भी बा, शायद बात हुई है इसमें। If we have lost ourselves in the wilderness of information, जैसे आपको लगता है कि सब तो यार सब कुछ होते हुए भी मैं उड़ा उड़ा सा महसूस कर रहा हूं, लग रहा है सब कुछ हाथ से छूट रहा है, पता भी है मुझे क्या करना है, कैसे करना है, लेकिन फिर भी नहीं कर पा रहा हूं। कितने लोग ऐसा फील करते हैं, बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो उसी बीमारी के इलाज की तरफ हम आगे जा रहे हैं, और लास्ट में कुछ प्रैक्टिस पॉइंट्स भी हैं जो डेली बेसिस पे अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो माइंडफुलनेस आपके अंदर धीरे धीरे आने लग जाएगी। तो ये सिर्फ ज्ञान नहीं है, इसमें प्रैक्टिस पॉइंट्स है और इसी और बहुत ही लॉजिकल है वो। तो रिफ्लेक्टिव माइंड, रिफ्लेक्शन का क्या मतलब कि वही खुद को देख पाओ, रिफ्लेक्ट कर पाओ चीजों पे कि मैं क्या कर रहा हूं, क्यों कर रहा हूं, क्या कह रहा हूं, क्यों कह रहा हूं। It is like searching a misplaced key by quieting our mind rather than rushing around the room. <laughs> कहीं पे निकलना है नौ बजे और अब आपको लेट हो चुका है और आपने गाड़ी की चाबी अपने जेब में डाल रखी है, बट आप पूरे घर में ढूंढ रहे हैं, अरे चाबी कहाँ गई, चाबी कहाँ गई, चाबी कहाँ गई। वही वाला मामला है, चीज पास में ढूंढ चारों तरफ रहे हो। या मान लो आप किसी काम में बहुत ज्यादा बिजी थे और कोई प्रोजेक्ट वर्क पे काम कर रहे थे और आप लगाते हैं स्पेक्स, और आपके स्पेक्स जो हैं वो आपने सर पे रख लिए, और लेकिन क्योंकि आप बेचैन हैं, जो हमारी थॉट्स है ना उसकी भी फ्रीक्वेंसी होती है, alpha beta gamma theta delta, बेचैनी में वो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। जब आप बदहवास हो जाते हैं तो जो चीजें पास में होती है ना वो भी नजर नहीं आती, तो वो चश्मा सर पे ही है, ये आपको एहसास नहीं है इस बात का, आप उसको चारों तरफ ढूंढोगे, ओहो यहीं पे तो था, सर पे ही, अपने ही सर पे, अपने पॉकेट में है चाबी। तो वही चीज यहां पे लिखी गई है कि ये सर्चिंग अ मिसप्लेस्ड की बाय क्वाइटिंग आवर माइंड, अपना दिमाग शांत करो rather than rushing around the room. पूरे रूम में घूमने के बजाय दिमाग शांत करो, पता लग जाएगा तुम्हारी पॉकेट में। We must make, uh, must make peace with the jungle to find ourselves in it. The fragmented world of information is held together in the wholeness of our attention. This attention knows the relevance of information. This attention puts the information in its proper context and perspective. This attention brings us home to ourselves. बहुत important word attention यहाँ पे है, देख रहे हो लगातार, क्योंकि जहां भी आपका मन लगता है वो आपसे आपका अटेंशन खींचती है। आप रील्स देख रहे हो वहां भी अटेंशन जा रहा है, आप शॉर्ट्स देख रहे हो वहां भी अटेंशन जा रहा है, आप बकवास कंटेंट देख रहे हो, फर्जी कोई आ, अपने कमर हिला रहा है तो वहां पे भी आपका अटेंशन जा रहा है। अब ये आपको देखना है कि आप कितने सस्ते हैं क्या, कि आप कहीं भी अपना अटेंशन देंगे।
तो वही बात इधर लिखी हुई है कि this attention knows the relevance of information से क्या हो जाएगा? आपके पास बुक्स नहीं है क्या? आपके पास वीडियोस नहीं है क्या? आपके पास पीडीएफ्स नहीं है क्या? आपके पास किताबें नहीं है क्या? आपके पास डिक्शनरी नहीं है क्या? सब कुछ तो है आपके पास, फिर भी हमें शब्द ध्यान में नहीं रहते, लैंग्वेज समझ में नहीं आती। सब कुछ तो होते हुए है, सब कुछ कर लो खुद से, फिर नहीं हो पा रहा। क्यों? क्योंकि अटेंशन जितना देना चाहिए उतना नहीं दे पाते। अटेंशन डेफिशिएंट है, प्रोसेस को समझने में थोड़ा समय लगता है। अभी वो सैम मानेकशा देख रहे हैं आप, एक तारीख को रिलीज हुई, 2019 से फिल्म बन रही है भाई। आज जब तारीफ हो रही है एक्टिंग की विकी कौशल की, कि कैरेक्टर में कितना ढल जाना कि कहीं विकी कौशल आपको नहीं नजर आ रहा है, वहां पे मानेकशा साहब ही नजर आ रहे हैं। तो कितना उस इंसान ने मेहनत करी होगी, कितनी बारीकी में, डिटेलिंग में, आंखें कैसी, मैनरिज्म कैसा, चलना कैसा, बॉडी कैसी, आप देखो लगातार। तो क्या लगता है हमारे लिए तो वो ढाई घंटे की फिल्म हो सकती है, वो ढाई घंटे में पांच साल लगा है ना, डिटेलिंग में जाना पड़ता है। जब कुछ इस तरह का प्रोडक्ट बनाना है तो जीवन भी वैसा ही प्रोडक्ट है। आपको लग रहा है बहुत हल्की चीज है ये, क्योंकि अब इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन का जमाना है, तो हमें लगता नहीं कुछ बता दो तुरंत हो जाए। तुरंत थोड़ी होता है, जीवन धीरे धीरे बनता है। किसी को कहो पैदा हो जाए तुरंत बड़ा हो जाए, हो जाएगा क्या? नहीं होगा। नेचुरल प्रोसेस ऐसे ही चलता है। तो this attention puts the information in its proper context and perspective. जैसे हम जब यहां शब्द सीखते हैं तो अगर मैं शब्द का बस ऐसे मीनिंग छोड़ दूं तो उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन उसको हम प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट में डालते हैं, पर्सपेक्टिव में डालते हैं, उनके बाकी के शब्दों के साथ उसके डिफरेंसेस को समझते हैं, तब जाकर के वो शब्द हमें जज्ब होता है। वहां अटेंशन देनी पड़ेगी। This attention brings us home to ourselves. और इसी अटेंशन की अगर आदत पड़ जाए, आप डिटेलिंग में जाते हो चीजों को, तो वो आप खुद से भी कनेक्टेड महसूस करोगे। इसीलिए जैसे अभी हमने धोनी का एग्जाम्पल या धोनी जस्ट एक एग्जाम्पल जिससे आप रिलेट कर सकें, क्योंकि देखा है आपने खेलते हुए। ऐसे हर फील्ड में आपको लोग दिखाई देंगे कि जो बड़े शांत हैं, उनको कभी आप बेचैन परेशान नहीं देखेंगे। वो आपको लगेगा ये आदमी इतना एफर्टलेसली काम कैसे कर जाता है, बस कर जाते हैं लोग, उसका ढिढोरा नहीं पीटते कि मैं काम कर रहा हूं। ढिढोरा पीटने वाले काम कम करते हैं, नाटक ज्यादा करते हैं। Easy information, every information external stimuli absorbs our attention. वही जो मैंने बात अभी कही आपसे कि जो भी इंफॉर्मेशन या एक्सटर्नल स्टिमुलाई है जो बाहर से आपको थोड़ा भी स्टिमुलस दे रही है, वो क्या एब्जॉर्ब करती है आपके अटेंशन को। And excess of information therefore results in complete loss of attention. जब इतना एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन ओवरलोड है, तो आपका अटेंशन भी बहुत ज्यादा एब्जॉर्ब होता है। इसीलिए आप बिना दिन भर में कुछ किए बहुत थका हुआ महसूस करते हैं, आपको लगता है कि यार मेरी पूरी एनर्जी तो खत्म हो गई, कुछ किया भी तो नहीं।
कुछ किया भी तो नहीं, लेकिन लगे हुए हो, तो वो लगातार एब्जॉर्ब हो रहा है। Unless of course we put in a conscious effort and care within ourselves to create greater attention capacity within us. तो उसके लिए कॉन्शियस एफर्ट डालना पड़ेगा कि मैं कहां पे टाइम दे रहा हूं। The drought of attention everywhere, from living room to showrooms in the world of trade and commerce, brands germinate and terminate in the short in a short span of time or short span of attention. Either we take examples of consumer durables, FMCG, music, film industry. The script is same whether it is a boardroom, living room or bedroom. मैंने इसी बात को समझाने की कोशिश करी है कि ये कहीं एक जगह से लिमिटेड नहीं है, ये हमारी बात हो रही है यहाँ पे, और हम ही हर जगह काम कर रहे हैं ना, तो हर जगह कहानी वही है। फिल्म इंडस्ट्री वाले कहते हैं कि यार we never know कि क्या होने वाला है, कुछ नहीं पता हर थर्सडे फ्राइडे को क्या होने वाला है। हर जगह वो वोलेटिलिटी आपको नजर आती है। वो बेडरूम के जरिए संबंधों की बात हुई है पूरी की पूरी। तो वही कह रहे हैं कि ये जो अटेंशन का सूखा पड़ा है ना, ये अटेंशन का सूखा हर जगह पे है, चाहे वो लिविंग रूम है या शोरूम है। In the world of trade and commerce, brand germinate, brand पैदा होते हैं और टर्मिनेट खत्म भी हो जाते हैं in a short span of time. आप देखिए बहुत सारे स्टार्टअप्स हमारे देश में शुरू हुए और बंद भी हो गए। तो जर्मिनेशन टर्मिनेशन चल रहा होता है, क्योंकि जितना अटेंशन जितनी डिटेलिंग में आपको जाना पड़ेगा, आप शायद उतनी मेहनत नहीं हो रही वहां पे। इधर भी take examples of consumer durables का ले लो, FMCG fast moving consumer goods जो है आपके, म्यूजिक, फिल्म। अब आजकल के गाने कितनी देर चलते हैं, पचास साल पुराने गाने आज भी लोग गुनगुना लेंगे, उनके ऊपर फिर से गाने बन जाएंगे, ट्यून का इस्तेमाल होगा, शायद आपको फिल्म का नाम ना पता हो, but still you know the lyrics और the music of that song, that is fifty year old, forty year old. But आज वाले कितने हैं, वो वही बात की चार दिन यूट्यूब पर रहेगा, उसके बाद किसी को नहीं याद रहता कि कौन सा गाना है। तो गाने भी वही है, जर्मिनेट टर्मिनेट, खत्म कहानी। वो लॉन्जिविटी जो होनी चाहिए वो नहीं दिखाई देगी आपको, बहुत जल्दी पैदा होते हैं, बहुत जल्दी खत्म हो जाते हैं। तो जो चीज जितनी जल्दी ऊपर जाती है फिर उतनी जल्दी नीचे भी आती है। Living room, bedroom, one out of every two marriages in western world fails for lack of attention. अब ये वेस्टर्न उस समय लिखा तब हमारे यहां भी ऐसे ही हालात। Uh, on the part of his spouses. A troubled professional is channel surfing for hours on his living room television or surfing the net, not in particular for that matter. So the trend is being manifested in all our relationships. चाहे वो पति पत्नी के रिलेशनशिप में है जी, उतना ध्यान नहीं देते, ध्यान ही नहीं दे रहे एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे को छुपा रहे हैं, पासवर्ड नहीं पता होता पति पत्नियों को, नहीं मेरा फोन टच मत करना, ये पति पत्नी है, तुम पार्टनर बोल रहे हो ना एक दूसरे को। पति पत्नी बोलते तो काम ज्यादा खराब हो जाता है, because you start imaging कि पति शुड बी लाइक दिस, पत्नी should be like this. This is most dangerous thing, because अभी तुम्हारी इमेजेस बनाई गई हैं फिल्मों के द्वारा, सीरियल्स, थिएटर के द्वारा, जो भी है, समाज के द्वारा, तो वो बड़ा खतरनाक हो जाता है। फिर तुम पूरी जिंदगी पहले इमेजरी में जीते हो, सपनों का राजकुमार, सपनों की राजकुमारी, आता कोई और है तुम्हारे ही जैसा, हल्का फुल्का, जिसमें बहुत गुंजाइश अभी बेहतरी की। फिर तुम्हें लग रहा होता कि वो तो परफेक्ट था मेरा, परफेक्ट राजकुमार सपनों का, ये क्या हुआ, ये तो खोखला खाली मिल गया या मिल गई।
फिर दोनों भिखारियों में लड़ाई शुरू होती है। तो बात वही है ना कि दोनों मांगने, वो मुझे पूरा करेगा मैं इसे पूरा करूंगा। अरे पूरा तब करेंगे जब उनके पास कुछ हो, दोनों खाली खोखले, फिर वो लड़ेंगे झगड़ेंगे। प्यार इतनी हल्की चीज थोड़ी है, पहले खुद को अंदर से अमीर बनाना पड़ता है, तब इसकी चिंता भी नहीं होती कहां कहां पे जा रहा है वो। ओवरफ्लो हो रहा है, ले लो तुम भी ले लो। बट इधर तो दो खाली खोखले मिले तो उधर लड़ाई झगड़े होंगे। इधर भी देखो हाल यही है, काम काम करके आए, घर पे बैठे हैं, बैठ के चैनल हैं, 200 चैनल हैं टेलीविजन पे, आंखें स्क्रीन पे हैं, बस तुम चैनल सर्फिंग कर रहे हो, या ऐसे ऐसे रील्स अपने अंगूठे का इस्तेमाल आधा घंटा करके तुम देख कुछ भी नहीं रहे हो। You are just kind of outsourcing your anxiety and frustration by doing that act, as simple as that. So the trend is being manifested in our relationships. But the most disappointing and disturbing of all these attention lapses is that we have messed up ourselves so much that we can't have an appointment with ourselves even for a moment. ये सबसे ज्यादा दुखद बात कि हमने चीजों को इतना गड़बड़ कर दिया ना कि खुद से अपॉइंटमेंट नहीं ले पाते हम मोमेंट के लिए भी। आगे एग्जाम्पल हैं, and even if we get some odd seconds free, we become restless and start searching some gadget or somebody to which we could outsource our anxiety and frustration. It just like that our body and soul live like two decent neighbors in adjacent flats in a luxurious apartment, but they never get to meet. ये हाल है हमारे। खड़े हैं, आ, आप बस का इंतजार कर रहे हैं, आपको पता है बस पांच मिनट बाद आएगी, ऑफिस की बस है, टाइमिंग फिक्स्ड है, या मेट्रो का इंतजार कर रहे हो, कुछ समय मिला है अपने साथ, दस बार लोग अपनी घड़ी देख रहे होते हैं, अरे घड़ी देखने से टाइम भाग जाएगा। अब क्योंकि कोई है नहीं, या तो फोन चाहिए, कोई गैजेट चाहिए तुम्हें अपनी भड़ास के लिए, या कोई इंसान चाहिए। मैं बहुत अकेला महसूस कर रहा हूं, को हो कोई हो जिससे तुम बकवास कर सको। तो ये जो समस्या है ना, ये जो यहां पे समस्या है उसके बारे में यहां पे बात हो रही है कि even if we get some odd seconds free, हम रेस्टलेस हो जाते हैं और स्टार्ट करने लगे, कुछ गैजेट मिल जाए, कुछ ना कुछ मिल जाए, गैजेट हो या समबडी हो, to which we could outsource our anxiety and frustration. ये बिल्कुल वैसे ही जैसे हमारी बॉडी और सोल जो है वो दो डिसेंट नेबर्स हैं जो कि अगल बगल के फ्लैट में रहते हैं एक लग्जूरियस अपार्टमेंट में, लेकिन उनकी कभी किसी से मुलाकात नहीं होती, जैसे फ्लैट्स वाले एक दूसरे को नहीं जानते कई बार। तो बॉडी और सोल ऐसे ही हैं भैया, सोल से ही बॉडी चल रही, दोनों साथ साथ हैं, बट उनका कभी मिलन नहीं हो रहा कि बॉडी आकर के सोल से पूछे भाई तुम कौन हो, तुम्हारी वजह से मैं जिंदा हूं, बताओ तुम्हारा क्या खान पान है, तुम्हारे पर तो मैं कभी ध्यान ही नहीं देता। We take time off to service our car, upgrade the upholstery decor of our drawing and living room and so on, but there is no time to refresh our relationships ourselves. गाड़ी अपडेट करा दोगे, उसका मॉडिफिकेशन कराओगे, घर में दस साल के बाद रिनोवेशन हो रहा है, सब कुछ बाहर का चल रहा है रिनोवेशन, अपना रिनोवेशन कब होगा, नवीनीकरण अपना कब होगा? सब अपने ही लिए तो बना रहे हो ना, तो वही है, अपने से अपॉइंटमेंट है ही नहीं है, अपना रिलेशनशिप रिफ्रेश नहीं हो रहा। लैपटॉप में भी एफ फाइव दबाना पड़ता है रिफ्रेश करने के लिए। आप तो इतने सारे काम कर रहे हैं, आप कैसे रिफ्रेश करोगे अपने आप को?
This is nothing less than suicide. ये सुसाइड से कोई कम बात नहीं अगर हम इस तरह का जीवन जी रहे हैं। और तभी सो कॉल्ड जो अभी बात हुई थी ना कि दुनिया भर में ये जो मीरियड ऑफ ट्रेंड्स आपको दिखाई दे रहे हैं कि विकसित देशों में ये ज्यादा दिखाई देगा, वो इसीलिए पैसा तो है बाहर का होता जा रहा है सब बढ़िया, अंदर उतना ही वो खोखला होता जा रहा है। जब खुद से ही मुलाकात का मौका नहीं मिल रहा, खुद को ना रिफ्रेश कर रहे हो, ना अपग्रेड कर रहे हो, ना रेनोवेट कर रहे हो, तो फिर वो क्या है, वो सुसाइड से कम तो नहीं है, बस वही है कि स्लो सुसाइड है। We have capitulated the vitality of our lives to drive economic equations while making a living we have completely bossed up the life. Living और लाइफ दोनों शब्दों का फर्क समझिए। लिविंग को बनाने के चक्कर में ना लाइफ तबाह कर दी हमने। तो we have capitulate का मतलब क्या होता है, मी की सरेंडर कर देना। तो हमने ड्राइव इकोनॉमिक इक्वेशंस के आगे अपनी जो जीवन की जीवंतता थी, वाइटैलिटी थी, वाइटा रूट वर्ड है लाइफ के लिए, उसको सरेंडर कर दिया कि भले ही जीवन मरे। और देखो वेस्टर्न और ईस्टर्न फिलोसफी में बड़ा फर्क है और there is a huge difference. हमारा जो, हमारी जो लाइफ है हम साइक्लिकल मानते हैं, वो लीनियर मानते हैं, फंडामेंटल डिफरेंस। उनके यहाँ से बड़ी सारी ऐसी मोटिवेशनल लाइन्स आती हैं, you have to get up, you have to show up, this and that. अरे भाई जब सोर्स हिला हुआ है अंदर से तो वो क्या करेगा get up and show up. News आती है कि नहीं कि कल Instagram पे एक वीडियो डाली इस हीरोइन ने, इस एक्ट्रेस ने, और सुबह सुसाइड करती हुई मिली। वहां तो वीडियो में तो हंसती खेलती दिखाई दे रही थी। तो ऐसे ही लोग हंसते खेलते दिखाई दे रहे हैं क्योंकि उनको वो मोटिवेशन का डोज मिल रहा है। नहीं जीवन में कुछ भी हो, you have to get up, you have to show up, show must go on, खूब पिलाया जाएगा इस तरह का। हमारा ये सब नहीं रहा है, लेकिन हमें क्या है कि कॉपी कैट करना है वहां से। अपना ध्यान रख लो पहले, बाकी ध्यान हो जाएगा खुद। So what is stopping us from realizing to the greater profound and unique capacities we are born with? लंबा तो नहीं हो रहा, लंबा ही है, मैं लिखता भी डिटेलिंग में ही हूँ क्योंकि कोई चीज छोड़ोगे तो फिर बात बनेगी नहीं। तो कह रहा फिर आखिर यार सब कुछ है भी अपने पास, समझ भी है ये, लेकिन कौन सी चीज हमें रोक रही है? What is stopping us from realizing to the greater and profound unique capacities we are born with? हम सब उस कैपेसिटी के साथ पैदा हुए थे, वो चीजें थी हमारे पास, और फिर हमने अपना ये हाल कर लिया, ये बना लिया अपना हाल। कौन सी चीज हमें रोक रही है? As per my gut response it is ego. फिर उस ईगो के बारे में पीछे कई बार बात हुई है, ईगो को थोड़ा समझाया भी गया है। This ego only prospers with the fodder of continuous attention. इसको अटेंशन का ही चारा लगातार चाहिए, उसी के ऊपर जो ईगो है वो प्रॉस्पर करता है। घर से निकलते ही, कुछ दूर चलते ही, है ना, समझ रहे हो ना बात। हमेशा ये ध्यान में क्या रहता है, छोटे से बच्चे को भी डाल दिया गया वो अटेंशन पे ही चल रहा होता है, वो भी मैं कैसा दिख रहा हूं, लोग मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे, ये है वो है, लगातार उसकी आपको चिंता रहती है।
We want a bigger car and bigger house not to accommodate our body but to massage our ego. वो <clears throat> एक छोटी सी रील भी आई थिंक निकल के आई थी आशुतोष राणा साहब की। उन्होंने क्या कहा कि रहने के लिए तो हमें 500 स्क्वायर फीट ही चाहिए, लेकिन बाकी के साढ़े चार हजार स्क्वायर फीट में हमारा ईगो रहता है। अगर 5000 स्क्वायर फीट का मकान है तो रहने के लिए तो उतना ही चाहिए, एक आदमी कितने में रहेगा? 500 स्क्वायर फीट ठीक है, उसमें आ जाएंगी चीजें, लेकिन बाकी में इतना बड़ा महल है उनका, ये मैंसन है, ये ऐसा है। उसी की बात यहां पे भी हो रही है। Massage our ego. If we start examining our responses and reactions to the external stimuli in a course of a day, एक दिन में ही देख लो अपने आप को, इसीलिए प्रैक्टिस पॉइंट्स हैं ये कि एक पूरे दिन में क्या किया है आपने, जो भी चीज आपको बाहर से मिली उसको आपने कैसे रिएक्शन दिया, कैसे रिस्पॉन्स दिया। किसी दोस्त ने आपसे बात की, आपने उसके ऊपर गुस्सा किया, आप उससे खुश हुए, नाराज हुए, जो भी आपका रिस्पॉन्स था खुद अपने आप, मैं क्यों हुआ गुस्सा या खुश या ऐसे फीलिंग क्यों आई, वो मैं ही खुद ला रहा था या सामने वाला मुझे ऑपरेट कर रहा था, वो चाह रहा था ऐसा। अगर खुद से बात करने लग जाओगे तो फिर चीजें यहां पे आसान बन जाएंगी। और देखो कुछ सज्जन लोग जो हैं वो अभी भी पता नहीं कमेंट क्यों कर रहे हैं, यही है बेचैनी हमारी। यहां पे परतें पे परतें खुल रही, कहां से मौका मिल रहा है भाई कमेंट करने के? एक सज्जन तो लगातार ही कर रहे थे, जबकि मेरी आंखों के सामने आ रहा है, मुझे डिस्टर्ब कर रहा है, बट मैं अपने फ्लो को नहीं तोड़ना चाहता। चुप हो जाओ, सुनो बस, सुन लोगे पूरा तो इलाज मिल जाएगा। मैं वैसे ही सीधे इलाज की बात करता नहीं, बीमारी का देखो गहराई से एहसास करा रहा हूं पहले तो सुनो ध्यान से क्या क्या ये जो भी आपके रिस्पॉन्स और रिएक्शन दोनों अलग शब्द होते हैं। तो बाहर से जो भी कुछ आ रहा है, पेपर भी तो आपका वही है, पेपर भी तो वही है, एग्जामिनेशन पेपर कुछ अलग होता है क्या? चलो एग्जामिनेशन का ही सिचुएशन लेते हैं। एक क्लासरूम है, एक ही टीचर ने पढ़ाया है, 40 बच्चे हैं, सबको सेम पेपर दिया गया है, एग्जाम का टाइम भी सेम है, क्वेश्चंस भी सेम है, पेपर भी सेम है। उसी पेपर में कोई टॉप करेगा, कोई फेल करेगा। जो टॉप करेगा वो बोलेगा पेपर बहुत ईजी था, जो फेल करेगा कहेगा पता नहीं क्या पेपर बनाया था, कुछ पढ़ाता लिखाता है नहीं, पेपर इतना मुश्किल बना दिया। यही तो करते हैं हम। तो हमारे जीवन में जो रिजल्ट आ रहा है वो कहां से आ रहा है? वो हमारे ही रिस्पॉन्सेस से आता है। हमें लगता है बाहर वाला तय कर रहा है, अरे बाहर वाला तो सेम था। इसीलिए जब बच्चे कहते हैं कि नहीं सर आपने तो देखने का नजरिया बदल दिया, you know grammar, vocabulary, comprehension, अभी इसमें भी कमेंट था कि सर क्या मजेदार तरीके से आप सारे एरियाज डील करते हैं, क्या है कैसे है, ऐसा वैसा चेंज। मैं कहा भाई वो तो मैंने पूरी क्लास के लिए भी किया था ना, ऑनलाइन में पढ़ रहे हैं, हजारों बच्चे पढ़ते हैं एक बैच के अंदर, तो उसमें क्या है कि सभी बच्चों में फर्क पड़ना चाहिए। तो मुझसे ज्यादा रोल तुम्हारा है भाई, तुम्हारा सिलेक्शन हुआ है कि तुमने मेरी बातों को समझा। मेरी बात 10-5% भी समझ लें, मेरा कल्याण हो जाएगा उतने में कि चलो इतनी परसेंट जिंदगियां तो बनी। वो बच्चे को लगता है कि नहीं सर आपने तो ये ज्ञान चक्षु खोल दिए, बड़े अच्छे अच्छे जज्बाती मैसेजेस करते हैं आप।
लेकिन मैं यही कहता हूं, मैं तो सबके लिए सेम हूं। तुम्हारा सिलेक्शन हुआ, तुम्हारे कान में जाके कोई गुरु मंत्र थोड़ी दिया था मैंने। मैं तो किसी को पर्सनली जानता भी नहीं, यूट्यूब पे भी देख रहे हैं, नहीं जानता। सबकी अपनी अपनी जिंदगी, सभी को सेम बात कही जा रही है, लेकिन सब रिसीव कैसे कर रहे हैं और रिसीव करने के बाद आप उसको रिस्पॉन्स कैसे कर रहे हैं। पेपर तो सेम था, टीचर सेम था, एग्जाम सेम था, टाइमिंग सेम थी, क्लासरूम सेम था, मौसम सेम था, सब कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स तो सेम है। तो रिजल्ट बदलेगा किस पे? जो तुम्हारा एक्सप्रेशन है उसके लिए, जो तुम्हारा रिस्पॉन्स है, जो तुम्हारा रिएक्शन है। और हमें जिंदगी भर उल्टी बात समझ आती है, उसने ऐसा किया तो मैंने, अरे भाई उसने बहुत सारे लोगों के साथ किया, तुम कैसा कर रहे हो तो तुम्हारे कंट्रोल में होना चाहिए ना। तुमने अपनी चाबी दूसरे को क्यों दे दी? अपने पे कंट्रोल है नहीं, ठीक रहा दूसरे पे फोड़ते चलते हैं, तुम क्या कर रहे हो? लेकिन क्या है कि जो असफल लोग हैं, जिनको खुद की जिम्मेदारी कभी लेनी नहीं, उनको ठीकरा हमेशा दूसरों पे फोड़ना होता है, दूसरा बुरा है। वो अपने घर परिवार, माता पिता, भाई बहन, टीचर, दोस्त, मित्र, सबको गलत ठहरा देंगे। वो उन्होंने ऐसा कर दिया होता ना तो मैं आज कहीं और होता। उनका ये कभी खत्म नहीं होगा। उसी की बात हो रही है। तो इसको जरा आप एग्जामिन करने लगिए तो आपको क्या कंक्लूजन पे पहुंचोगे, that most of the responses are governed by ego, not by self. Ego is nothing but an accumulation of all the labels and identities what we have acquired from the outside. मैंने इसीलिए जरूरी समझा कि एक बार समझा भी दूं ईगो, क्योंकि ईगो की भी सबकी अपनी अपनी इमेजरी हो सकती कि ईगो ये होता है, ईगो ये होता है, ये हो सकता है आपकी इमेजरी हो, तो मैंने इसीलिए एक्सप्लेन कर दिया। Ego is nothing but an accumulation of all the labels and identities what we have acquired from the outside. जैसे कल भी हमने बात की थी कल के सेशन में, बच्चे के पास कोई ईगो नहीं है ना, उसको नहीं पता अभी, क्योंकि उसको तुमने कोई लेबल नहीं, उसको कोई मुहर नहीं लगाया, कोई उसको आइडेंटिटी नहीं दी है। तो जितनी भी हम आइडेंटिटीज हासिल करते हैं वो सब बाहर से आती है, उसी का एक्यूमुलेशन इकट्ठा करना। These acquired identities do not have any existential relevance. इसका कोई एग्जिस्टेंशियल रेलेवेंस नहीं है। हो सकता है they do have the social relevance but up but up to an extent, beyond that they start suffocating us. ठीक है, तुम्हें पासपोर्ट बनाना चाहिए, वहां पे नाम और सब चीजें तुम्हारी, कहां से हो, किस राज्य से हो, किस शहर से हो, पिन कोड तुम्हारा, that is all fine, all these identities okay, but उसको इतना मत चढ़ा लो। वो सोशल इस दुनिया में फंक्शन करने के लिए चाहिए, बट उसका उससे बहुत ज्यादा कोई बहुत मतलब नहीं है। जब तुम उससे ज्यादा उसका मतलब लेने लग जाते हो ना, तो वही आइडेंटिटीज तुम्हें सफोकेट करने लग जाती है, फिर वो तुम्हारे लिए जी का जंजाल बन जाएंगे। वही बात यहां पे हुई है। And the brunt of this suffocation is being felt by us very evidently in our current socio economic, socio cultural scenario, cutting across all the boundaries and geographies. It's not limited to a particular place. हर जगह वही कहानी है। तुमने जैसे उस आइडेंटिटी को, जैसे वो था ना कि मैं ये डिग्री किया तो मैं ये काम, अरे degree is a part of your life यार, उसको इतना हावी क्यों बना देते हो? खुद से पूछ लो वो डिग्री करने में या वो नौकरी करने में तुम्हारा कितना परसेंट सही था। जिंदगी में लोग बहुत सारी नौकरियां करते हैं, जीवन के अलग अलग पड़ावों पे अलग अलग दिमाग भी खुलता है इंसान का, जीवन जीने का तरीका भी बदलता है, जीवन दिखने को देखने का तरीका। तुम तो दस साल पहले ऐसे थे, तो था मैं दस साल, मैं जिंदा इंसान हूं, हर साल बदलता हूं, हर क्षण बदलने की कोशिश करता हूं। रिलेशनशिप में लोग क्या बोलते बड़े प्यार से, अरे तुम तो वैसे नहीं रहे। अच्छी बात है नहीं रहे, मुर्दा थोड़ी, मुर्दा डेड होता वैसे ही रहेगा। तुम तो अब बदल गए, अच्छी बात है, बदलाव लगातार, यही तो बड़ा क्लीशेड एक्सप्रेशन है, बट इसी को तो हम कहते हैं change is something that is constant. यही एक ऐसी चीज है जो कांस्टेंट है, वो है बदलाव। बदलाव लगातार होना चाहिए, नहीं हो रहा तो इसका मतलब तुम डेड हो। फिर some practice points to date yourself. अब जब इतनी बीमारियों को पता लग गया तो अब वो प्रैक्टिस पॉइंट्स हैं जो आपकी आपसे मुलाकात करने के लिए जरूरी है। डेटिंग विद लाइफ करके ही मैंने ये ब्लॉग की शुरुआत करी थी कि जीवन के साथ डेट करते हुए। <laughs> तो जीवन के साथ तो डेट तब शुरू होगी ना जब से पहले खुद से डेटिंग हो। इधर अपन डेटिंग के लिए भाग रहे हैं, इधर भाग रहे हैं, उधर भाग रहे हैं, इधर भाग रहे हैं, भाग के मिला क्या कुछ? जितनी तरफ भागोगे ना, दस डायरेक्शन में भाग रहे हो, हर जगह आपकी एनर्जी का लॉस हो रहा है, मिल कुछ नहीं रहा। वो जो दस जगह एनर्जी जा रही है ना आउटवर्ड, उसको खुद पे ही फोकस कर लो। अपने आप को इतना उठा लो कि जिन दस की तरफ पीछे भाग रहे थे वो तुम्हारी तरफ भागना शुरू हो जाएंगे। हर सफल आदमी की कहानी यही होती है, बस यह है कि ज्ञान चक्षु खुले कब उसके। तो कुछ प्रैक्टिस पॉइंट्स हैं जो आप कर सकते हैं। To start with, set aside few minutes for active and productive reflection. Explore what mistakes you committed or what you could have said or done better. तो रात में सोने से पहले दस मिनट जरा अपने लिए निकालिए, अपने साथ डेटिंग करने के लिए। करना क्या है उसमें साफ साफ लिखा है, इसी लिखा है set aside few minutes for active and productive reflection. Emotion को थोड़ा हटा दो, अपने आप को भी ना एक ऑब्जेक्ट के तौर पे देखो, ऑब्जेक्टिव अप्रोच। क्योंकि जहां पे ये मेरा आता है वहीं पे काम खराब होता है। इसीलिए कहा जाता है जहां मोह पैदा होती है ना वहां अंधकार निश्चित है, वहां डूबना निश्चित है। तो मोह अपने से भी मोह होगा। मेरा जहां आया, <laughs> मैं इसीलिए कहा मेरा हिंसा का मूल होता है, क्योंकि जैसे ही किसी चीज को मेरा कहा कुछ ना कुछ पराया कर दिया, और जहां पराया करोगे वहां तुम्हारे मन में वायलेंस आएगा। तो मेरा पराया से दूर हट के बड़े ऑब्जेक्टिवली देखो उस चीज को कि मैं मैं के लिए जज्बाती मत हो जाने, नहीं मेरा जीवन, विक्टिम कार्ड मत खेलो। देखो क्या किया तुमने, तुम्हें जब कब कब मौका मिला था बेहतर होने का, तुमने समय कैसे बर्बाद किए, तुमने रिसोर्सेज कैसे बर्बाद किए। अपने आप से बात करो क्लैरिटी से। लेकिन ये अभी आपको डेली बेसिस पे करना है। Explore what mistakes you committed, कि आज दिन भर में मुझसे क्या गलतियां हुई। What you could have said or done better, कौन सी चीज ऐसी थी जो आप थोड़ा और बेहतर कर सकते थे या और बेहतर कह सकते थे। ये देखो आप डेली बेसिस पे। जैसे for you, for most of you and for most of us even, communication is a big challenge.
तो उसी पे काम करना शुरू कर दो ना। Like you are watching a talk show for thirty minutes, start talking about that talk show in your own words, record your voice, try to figure out what kind of mistakes you have committed, what kind of problems you have in your pronunciation, your diction, your projection of voice, how much of that content you can kind of have in your mind after listening that, कितनी लिसनिंग स्टैमिना है, कितना रिटेंशन की स्टैमिना है आपकी, उसके बाद कितना आप बोल पा रहे हैं, बोलने में आर्टिकुलेट हैं या नहीं, जंप तो नहीं कर रहे, कहीं ये सोचने में मुझे क्या बोलना है, प्रोनाउंसिएशन, डिक्शन, ग्रामर की तो तहस नहीं नहीं कर रहे आप। There are so many things to take care. तो ये तभी होगा, तभी हम इंप्रूव करते हैं जब मैं रोज अपनी कमियों को देख रहा हूँ। अच्छा, मैं जैसे मुझे ये होता था ना कि मैं कोई सेशन दे के आ रहा था, मतलब किसी college, university, organisation, corporate training के ज़माने में सेशन स्टॉक्स में, तो या अभी भी, अब तो उतना मौका भी नहीं मिलता, फिर देखता हूँ आगे हो सकता है दो चार साल में फिर वो चीज़ें शुरू करूँ फुल फ्लेजेड। तो मुझे लगता था यार ये वाली ये वाली बात मिस हो गई, ये वाला एग्जाम्पल तो और सटीक बैठता वहाँ पे, क्योंकि मेरे दिमाग में वो पॉपअप होते लगता है। सुनने वाले कह रहे हैं sir what was a session this and that, मैं कहा ठीक है वो आपका रिफ्लेक्शन है, बट मुझे ये लग रहा था कि मुझे तो ये वाला करना था यहाँ पे, इस पे यहाँ एंड करना था सेशन, इस नोट पे स्टार्ट करना था, ये वाला एग्जाम्पल यहाँ पे देना था, बट क्योंकि फ्लो में बोल रहे हैं तो वो कई बार दिमाग में हिट भी करता, कई बार नहीं भी करता। तो मुझे लगता था नहीं अगली बार तो मैं इसको और बेहतर करूंगा। जीवन में जब तक यही है आपके अंदर कि अगली बार मुझे और क्या करेक्शन करना है, क्या बेहतरी करनी है, क्या नया करना है, तब तक ही तो आप जिंदा हैं। तो ये तभी होगा जब आप रिफ्लेक्ट करोगे उसके ऊपर। जैसे यहाँ पे जैसे जब कहते बच्चा कि सर ऐसे तो कोई वोकैब नहीं कराता या कॉम्प्रिहेंशन इस लेवल पे तो कोई समझाता ही नहीं, तो मुझे कोई क्या करता उससे क्या लेना देना है। मुझे ये पता है कि अच्छा पेपर में ये चीज़ें पूछी जा रही हैं, ज़्यादातर बच्चों का एक्सपोजर लेवल लैंग्वेज का उतना अच्छा है नहीं, जो टिपिकली गवर्नमेंट एग्जाम्स वाले बच्चे हैं उनका जनरली उतना अच्छा एक्सपोजर मास लेवल पे नहीं होता लैंग्वेज को लेकर के, तो चलो कैसे उनके लिए चीज़ों को सरल बनाया जाए एक बहुत ही नॉमिनल फीस में। जैसे अभी कॉम्प्रिहेंशन वोकैब का बैच शुरू हुआ, अरे आजकल फिल्में रिलीज होती हैं, टिकट्स दिल्ली एनसीआर में दो दो हज़ार के टिकट्स हैं, यहाँ हज़ार बारह सौ रुपये में आप अपनी ज़िंदगी बना लेते हैं अगर आपने ढंग से पढ़ लिया। जिनकी मैं बातें कर रहा हूँ इक्कीस बाईस साल के बच्चे, ग्रामीण परिवेश के हिंदी माध्यम के बच्चे, उतने पैसे में पढ़ के तीन तीन स्टार लगा के अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा रहे हैं। जिनके घरों में कभी कोई सरकारी नौकरी में रहा नहीं, जो कभी दिल्ली भी नहीं आए, वो बच्चे सीधे मिनिस्ट्रीज में नौकरियां पा रहे हैं। तो वो कर पा रहे हैं ना हम, क्यों? क्योंकि जो पेपर को चाहिए वो पहुंचा रहे हैं उन तक। तो बात वही है कि जो चाहिए वो पूछना पड़ेगा, जानना पड़ेगा, उसको समझाना पड़ेगा, आसान बनाना पड़ेगा, तब जाकर के। अदरवाइज वोकैब कॉम्प्रिहेंशन के बैचेस, इतना वोकैब फ्री में बड़ा बच्चा फिर भी क्यों बैचेस में आता है?
हजारों लाखों वीडियोस होंगे यूट्यूब पे, बहुत सारा कंटेंट है फ्री, ये वो, बट मेरा काम उसको डायनेमिक सिखाना। मैं कभी ये बातें नहीं करता कि नहीं मुझसे कर लोगे तो तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। तुम कहीं से भी करो भाई, तरीका जरूर सीख लो, वो उसमें गलतियां जहां पे हैं वो उसको दुरुस्त कर लो, सीखो तुम कहीं से। सा विद्या या विमुक्त है, विद्या वही है जो फ्रीडम दे, मेरे ऊपर डिपेंडेंसी नहीं चाहिए। मेरा काम है आपको टूल्स टेक्निक सिखाना, क्वेश्चन में कैसे इस्तेमाल करना है, हर तरह के क्वेश्चंस में वो सिखाना, गुरु का यही काम होता है। उसके बाद उसकी प्रैक्टिस कराना, फिर छोड़ दिया। अब आप अपना भला चाहते हैं तो आप प्रैक्टिस करेंगे, जो चाहते हैं वो करते हैं, वो सिलेक्शन लेते हैं। उसी में जो नहीं करते, कामचोरी करते हैं, जो सीखा उस पर और कैपिटलाइज नहीं करते, वो रह जाते हैं। तो इसमें मेहनत हमेशा आपकी रहती है। दूसरा पॉइंट क्या है, another way to connect with ourselves is to start witnessing some of the activities what we perform on regular basis in the course of the day. This practice helps us in realizing the power of ourselves as observer. देखो ये इससे बहुत कुछ सीखते हैं आप जब आप ऑब्जर्वर बनते हैं। और ऑब्जर्वर बनने के लिए ना अंदर की शांति बहुत जरूरी है, जिसकी बात लगातार यहाँ पे हो रही थी। जैसे मेरे बड़े सारे एग्जाम्पल्स आप देखते हो मीडिया, आसपास, जिंदगियों से, लोगों से, वे बहुत होती है, क्योंकि एक एक कोच के लिए बड़ा जरूरी है, क्योंकि हम बात लोगों की ही करते हैं, तो एग्जाम्पल्स भी लोगों और लोगों की जिंदगियों से ही आएंगे। अब जैसे मैं कल बात कर रहे थे यूफेमिज्म की, कि डिसेबल्ड की जगह पे हम डिफरेंटली एबल्ड का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पे जो हमारे डेफ एंड डम लोग हैं, मैंने उनका एग्जाम्पल दिया कि डेफ एंड डम लोगों को देखो कम्युनिकेशन कितनी फास्ट होती है। तो मैंने भी मेट्रो में कभी चलते हुए देखा था, मेट्रो में बैठा हुआ हूँ और तीन सज्जन हैं दरवाजे के पास पीछे खड़े हैं और बहुत ही हैप्पी फेसेस, बोल नहीं सकते वो, लेकिन उनकी कम्युनिकेशन बहुत फास्ट हो रही है, sign language, facial expression, eyes movement. मैंने कहा देखो यार क्या कमाल की बात है, what a fantastic communication they are having. तो सही मायने में वो डिफरेंटली एबल्ड है। डिसेबल्ड तो हम हुए कि अगर ऊपर वाले ने नेमत दी है बोलने की, जबान है आपके पास, बट आप कम्युनिकेट नहीं कर पाते, आप बोल नहीं पाते। अंग्रेजी छोड़ो, लोगों से हिंदी शुद्ध नहीं बोली जाती, एमटीआई आप दूर नहीं कर पा रहे, आप वो प्रयास नहीं कर पा रहे, वो इंसान बोल नहीं सकता, but they are so fluent and so expressive in their communication. तो डिफरेंटली एबल्ड खुश करने के लिए नहीं, वो सही मायने में डिफरेंटली एबल्ड है। तो ये कहां से आता है? ये ऑब्जर्वेशन से आता है कि शांत रहो, देखो आसपास, अवेलेबल रहो जो है उसके लिए, अपने में ही बिजी रहोगे। जैसे कई बार ये भी देखा होगा आपने, <laughs> ये भी मेट्रो में ऑब्जर्वेशन है, कई बार जो नए हार्मोन्स बदलने वाले, जब वो टीन एज लड़के लड़कियां, वो खुद से ही बात करते हुए नजर आते हैं, कहीं से मीटिंग वीटिंग करके, डेटिंग, वो क्या बोलते हैं उसको, कॉफ़ी वॉफ़ी पी के आ रहे होंगे स्टारबक्स से, पहला पहला प्यार, तो अपने आप में ही वो मुस्कुरा रही है या मुस्कुरा रहा है, खुद से ही बातें कर रहा है। देखा है आपने? देखा हो तो बताना कमेंट में। ऐसे लोग वो खुद से ही बातें कर रहे होते हैं अपनी मजे में, किसी को देख लेंगे, को बड़बड़ा भी रहे होते हैं वो, और मान लो किसी से नजरें मिल गई ये करते हुए, तब वो थोड़ा सा सतर्क हो जाते हैं, वो मैं क्या कर रहा था, बट वो अपनी दुनिया में।
तो ये सब कहाँ से पता लग रहा है? अब जैसे होता है ना, अभी हमने वो जो वर्ड किया था कि उम्र बढ़ने के साथ, जैसे एल्डरली पीपल 95, 100 के हो गए, बड़बड़ा रहे हैं, तो वो बात समझ आती कि दिमागी तंतु ढीले हो जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है बुजुर्ग और बच्चों को समभाव से देखिए, उनके एक्शन पर ज़्यादा मत जाइए, तो वो तो बात समझ आती। बट ये नौजवान बालक बालिका, ये उसमें तो आप ऑब्जर्व कर रहे हो, ये ऑब्जर्वेशन सही होगा। तो वही चीज़ इधर लिखी हुई है कि अपने आप से कनेक्ट करने का काम ये है ना कि जो आपकी डेली एक्टिविटीज हो चुकी हैं उसको जरा ऑब्जर्व करिए। कौन कौन सा, जैसे आप गाड़ी चलाते हैं तो जब गाड़ी आपने पहली बार चलाना सीखा होगा तो बहुत सतर्क रहे होंगे आप, क्लच दबाया, फर्स्ट गियर लिया, फिर एक्सीलेटर लिया, गाड़ी आगे बढ़ी, फिर क्लच दबाया, सेकंड गियर लिया। पहली बार बहुत सतर्क थे। आज गाड़ी चलाते समय आपको उतनी सतर्कता की जरूरत है नहीं है। अब आप दिमाग में आपके कोई भी पिक्चर चल रही हो, कोई भी खिचड़ी पक रही हो, आप गाड़ी चलाने में कोई दिक्कत नहीं है। For that matter scooty, bike, या फॉर that matter brush करना भी। जब हम छोटे थे तो ब्रश करना सिखाया गया था हमें। अब ब्रश करते समय क्या आप ब्रश के बारे में सोचते हैं क्या? नहीं। अभी क्या करना है, ऑफिस के लिए निकलता है, कॉलेज के लिए निकलना है, कोचिंग के लिए निकलना है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है। तो कहने का क्या मतलब कि ये ऐसी एक्टिविटीज हैं जो बिल्कुल प्रोग्राम्ड हो चुकी हैं। ये इसीलिए मैं एक्टिविटी कह रहा हूं, एक्शन नहीं कह रहा, ये एक्टिविटीज है। तो थोड़ा सा इन पे ऑब्जर्व करना शुरू करिए कि मैं बेड से उतरता हूं किस साइड से, थोड़ा अजीब सा लगेगा सुनने में। मैं क्या गाड़ी चलाने में अपने ये भी बदलाव थोड़ा कर सकता हूं कि मैं पार्क कैसे करता हूं अपनी गाड़ी, मैं जब चलता हूं तो क्या मैं पैर घिसट घिसट के चलता हूं या अच्छे तरीके से चलता हूं। रोज अपने आप में इंप्रूवमेंट की गुंजाइश होती है। कुछ लोग पूरी जिंदगी ऐसे रहते हैं। क्या मैं गाड़ी पार्क कर रहा हूं तो गाड़ी सीधी पार्क कर सकता हूं क्या, टेढ़ी क्यों पार्क करिए, क्यों ही ऐसा करता आ रहा हूं। Start asking questions. तो जब, क्योंकि हम खुद के एक्शन को जब ऑब्जर्व करने लग जाएंगे तो धीरे धीरे वो ऑब्जर्वेशन की पावर आपकी बढ़ने लग जाएगी। तो आप हर एक चीज को, अब विकी कौशल ने अगर मानिक शाह का रोल इतने कन्विक्शन के साथ किया है तो बहुत ज्यादा डिटेलिंग है, बहुत ज्यादा ऑब्जर्वेशन है ना वहां पे। हर एक चीज, एक एक मैनरिज्म, बोलने का तरीका, प्रोजेक्शन का तरीका, पूरी बॉडी लैंग्वेज, बहुत डिटेलिंग है उसके अंदर। तो इसीलिए एक्टर्स के लिए क्या होता है कि उनको बहुत अच्छा ऑब्जर्वर होना होता है, क्योंकि उनको अलग अलग कैरेक्टर्स जीने। तो हम कम से कम अपना कैरेक्टर तो ढंग से जी लें, अपने को ऑब्जर्व करो, तभी ये सब पता लगेगा क्या और बेहतर कर सकता था। And one of the ways to have a self appointment is to disidentify with those levels that we identify wrongly with ourselves. We can say to ourselves, I have a degree or qualification, but I am not my degree. I have a job, but I am not my job. लोग अपनी डिग्री, अपनी जॉब को अपने से ज्यादा इंपॉर्टेंट मान लेते हैं, पढ़ाई को ज्यादा, उसी के बोझ के तले सुसाइड हो रहा है या परेशान हो रहे हैं, दबे पड़े हैं। तो ये समझो कि वो पार्ट ऑफ लाइफ है, जीवन पूरा पूरा पेड़ है, ये सब एक एक ब्रांचेज हैं। तो किसी एक ब्रांच में इतना ज्यादा इन्वेस्टमेंट मत कर दो कि वो ब्रांच अगर टूटे तो लगे कि जिंदगी टूट गई।
जैसे कल जो हम बात भी कर रहे थे कि बच्चे को टॉपर रहना, टॉपर रहना, टॉपर रहना, उसकी वही आइडेंटिटी कि मैं टॉपर हूं तो मैं हूं जिंदा। वो बच्चा आईआईटी में पहुंच रहा है, नहीं टॉपर बन पाया, नहीं सफल हो पाया, सुसाइड कर ले रहा है। क्यों? क्योंकि तुमने जीवन रूपी पेड़ की इतनी सारी डालियां थी, तुमने सिर्फ एक डाली को पोषण दिया है। उसकी बेचारी की वो डाली टूटी, उसको लगा उसका जीवन टूट गया। तो वो जो हम इन्वेस्टमेंट के लिए भी बोलते हैं कि नहीं, don't put all your eggs in one basket, your portfolio should be diversified. So life should be like this only. Degree, job, ये सब अलग अलग हैं। किसी भी एक चीज को इतना हावी क्यों बना देते हो कि वो इतना भारी हो जाए कि लगे कि अब जीवन पे ही भारी पड़ रहा है। यही था ये।